नमस्कार दोस्तों, हमारे Chamatkari Anubhav चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले आप हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे आपको हमारी वीडियो।
दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, खरमास के दौरान करिए ये उपाय, दूर हो जाएगी आपकी धन संबंधित सारी समस्याएं। खरमास में इन उपायों को करने से चमक जाएगी आपकी किस्मत। दोस्तों, 16 दिसंबर दिन बुधवार से खरमास लग गया है। हिंदू धर्म में जिस तरह श्राद्ध और चतुर्मास के दौरान कोई भी मांगलिक कार्य क्रम नहीं किए जाते हैं, उसी तरह खरमास में भी कोई भी शुभ कार्य करने की मनाही है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य हर राशि परिवर्तन करते हैं। जब वह धनु में आते हैं तब खरमास लगता है। जब सूर्य धनु से निकलकर मकर में जाते हैं तब खरमास का अंत होता है। यह मास आध्यात्मिक रूप से विशेष महत्व रखता है। इस मास में जप तप व दान करने का फल जन्मों जन्मों तक मिलता है। वही ज्योतिष शास्त्र में खरमास में किए जाने वाले कुछ उपाय के बारे में भी मैं बता रही हूँ। इन उपायों को करने से ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है और धन संबंधित सभी समस्याओं का अंत हो जाता है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में। खरमास के महीने में पड़ने वाली एकादशी को व्रत करना चाहिए और भगवान विष्णु को तुलसी दल डालकर भोग लगाना चाहिए। एकादशी को व्रतराज की उपाधि दी गई है। इस मास में पड़ने वाली एकादशी से भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है और वैकुंठ धाम की भी प्राप्ति होती है। शास्त्रों में खरमास में पड़ने वाली एकादशी का विशेष महत्व बताया गया है। इस खरमास में हर रोज तुलसी पूजन करना चाहिए और घी का दीपक जलाना चाहिए। साथ ही ग्यारह परिक्रमा करें और ओम नमः भगवती वासुदेवाय नमः का जाप करें। ऐसा करने से तुलसी माता प्रसन्न होती हैं और धन, यश व ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। खरमास में तुलसी पूजा करने से सभी ग्रह नक्षत्र शुभ फल देते हैं, जिससे जीवन में सुख शांति बनी रहती है और हर कार्य आसानी से बनने लगते हैं। खरमास में लक्ष्मी स्तोत्र या कनक धारा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए।
यह पाठ बहुत उत्तम माना गया है। इस स्तोत्र के मात्र पढ़ने सुनने से धन धान्य की कमी नहीं होती है और लक्ष्मी माता का आशीर्वाद प्राप्त होता है। नियमित इनका पाठ करने से वैभव और सुख की प्राप्ति होती है। साथ ही परिवार के सदस्यों के बीच प्रेम भाव बना रहता है। इसके पाठ से शत्रुओं का भी विनाश होता है और हर क्षेत्र में आपको कामयाबी हासिल होती है। जो लोग कर्ज की समस्या से परेशान हैं या फिर धन नहीं टिकता उनके पास, तो वह खरमास के दौरान हर रोज़ सुबह पीपल के वृक्ष को जल दें और पूजा पाठ करें। वहीं शाम काल यानी कि शाम के समय दीपक जपा जलाकर अपनी समस्या से अवगत कराएं। ऐसा करने से न सिर्फ कर्ज और आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिलती है, बल्कि जीवन में सभी समस्याएं धीरे धीरे खत्म होने लगती हैं। खरमास में केवल माता लक्ष्मी की पूजा न करें, उनके साथ भगवान विष्णु की भी पूजा करें, इसलिए उनको लक्ष्मी नारायण कहा जाता है। खरमास में केवल भगवान विष्णु या केवल लक्ष्मी जी की पूजा लाभकारी नहीं मानी जाती है, जितना दोनों की साथ में पूजा करना शुभ फल देता है। नियमित इनकी पूजा करने से आर्थिक समस्याएं से मुक्ति मिलती है और धन संबंधित समस्याओं का अंत होता है। खरमास में गोवर्धन धर वंदे गोपालम गोरूपिणम गोकुल उत्सव मिसा मिसानम गोविंद गोपिका प्रियम मंत्र का जाप करना चाहिए। दोस्तों, मान्यता यह है कि पीले वस्त्र धारण करने करके इस मंत्र का जाप करना अत्यधिक लाभदायी माना जाता है। इसके साथ ही दान पुण्य करने से भी सभी कष्ट दूर होते हैं। खरमास में दान व हवन करना अधिक पुण्यदायी माना जाता है।
दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो अपने परिवारजनों और दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो Subscribe करना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ओम नमः शिवाय।